स्वतंतरता दिवस हर वर्ष 15 अगस्ट को मनाया जाता है सन 1947 में इसी दिन भारत के निवासियों ने ब्रिटिश शासन से स्वतंतरता प्राप्त की थी यह भारत का राष्टिय त्याहार है प्रतिवर्ष इस दिन भारत के प्रधान मंत्री लाल किले की प्राचीर से देश को संबोधित करते हैं 15 अगस्ट 1947 के दिन भारत के प्रथम प्रधान मंत्री जवाहर लाल नेहरू ने दिल्ली में लाल किले के लाहौरी गेट के उपर भारतिय राश्ट्रिय ध्वज फहराया था। महात्मा गांधी के नेत्रित्व में भारतिय स्वतंतरता संगराम में लोगों ने काफी हद तक अहिंसक प्रतिरोध और सविने अवग्या आंदोलनों में हिस्सा लिया। स्वतंत्रता के बाद ब्रिटिश भारत को धार्मिक आधार पर विभाजित किया गया, जिसमें भारत और पाकिस्तान का उदे हुआ. विभाजन के बाद दोनों देशों में हिंसक दंगे भड़क गए और सामप्रदायक हिंसा की अनेक घटनाय हुई. विभाजन के कारण मनुष्य जाती के इतिहास में इतनी ज्यादा संख्या में लोगों का विस्थापन कभी नहीं हुआ. यह संख्या तकरीबन एक दशमलव चार पांच करोड थी. भारत की जनगनना 1951 के अनुसार विभाजन के एकदम बाद 32,26,000 मुसल्मान भारत छोड़कर पाकिस्तान गए और 32,49,000 हिंदू और सिख पाकिस्तान छोड़कर भारत आए. इस दिन को जंडा फहराने के समारो, परेड और सांस्कृतिक आयोजनों के साथ पूरे भारत में मनाया जाता है. भारती इस दिन अपनी पोशाक, सामान, घरों और वाहनों पर राष्ट्रिय ध्वज प्रदर्शित कर इस उत्सव को मनाते हैं और परिवार व दोस्तों के साथ देश भक्ती फिल्में देखते हैं, देश भक्ती के गीत सुनते हैं.